नमस्कार, आप देख रहे हैं HCN news. Ratan Tata विश्व भर के लिए एक ऐसा नाम बन गया है जिसकी पहचान की दुनिया मोहताज नहीं। इन्होंने अपने जीवन में पैसों के साथ साथ खूब नाम और इज्जत भी कमाई। इनकी सफलता के पीछे कई उलझे और संघर्षपूर्ण सफर भी रहे हैं, जिसके बारे में बहुत कम लोग ही जानते हैं, या यूं कहें तो कुछ लोग ही जानते हैं। लेकिन आज इस वीडियो में हम उनके संघर्ष की कहानी नहीं बल्कि वो किस्सा साझा करने वाले हैं जिसमें उनके जीवन साथी या हमसफर का जिक्र हो। हर सफल व्यक्ति के पीछे किसी न किसी महिला का हाथ होता है और ये सवाल उठना भी लाजमी है कि आखिर ratan tata की जिंदगी में वो महिला कौन रही। साथ ही उनसे जुड़ी पांच ऐसी बातों के बारे में भी बताएंगे जिसके बारे में अब तक शायद आप अनजान होंगे। पहले आपको बता दें कि ratan tata की परवरिश उनके दादा दादी ने की है। दरअसल उनके बेहद कम उम्र में रहते ही उनके माता-पिता अलग हो गए थे, जिसके कारण उन्हें न तो उन दोनों का प्यार मिला और न ही साथ। इस बड़ी सी दुनिया में वो खुद को अकेला महसूस करते थे। ratan tata जमशेदजी टाटा के परपोते हैं, जिन्होंने टाटा समूह की स्थापना की थी। उनके माता-पिता 1948 में अलग हो गए जब वो सिर्फ 10 साल के ही थे। उनका पालन पोषण उनकी दादी नवाज बाई टाटा ने की है। आप सभी जानते होंगे कि बिजनेसमैन ratan tata ने कभी शादी नहीं की। अपनी शादी को लेकर उन्होंने एक अहम जानकारी दी थी। उन्होंने बताया था कि उनके पास 4 बार शादी का प्रस्ताव आया, लेकिन विभिन्न कारणों से शादी नहीं हो सकी। यहाँ तक कि कई बार उनकी जिंदगी में प्यार ने दस्तक भी दी, बात शादी तक भी पहुंची, लेकिन जीवन साथी का साथ पाने का संजोग नहीं बन पाया। ratan tata के एजुकेशन की बात करें तो उन्होंने 8वीं कक्षा तक मुंबई के कैंपियन स्कूल से पढ़ाई की। इसके बाद 1955 में न्यूयॉर्क शहर के रिवरडेल कंट्री स्कूल से ग्रेजुएशन किया। 1959 में उन्होंने इंजीनियरिंग की पढ़ाई करने के लिए कर्नल विश्वविद्यालय में दाखिला लिया। बाद में 1975 में उन्होंने हार्वर्ड बिजनेस स्कूल से एक मैनेजमेंट कोर्स किया। अब आपको बताते हैं कि आखिर ratan tata की पहली जॉब क्या थी। ratan tata की पहली नौकरी टाटा स्टील में थी। उन्होंने साल 1961 में अपनी जॉब की शुरुआत की। उनकी पहली जिम्मेदारी ब्लास्ट फर्नेस और लाइमस्टोन की खुदाई के मैनेजमेंट का था। अब आपको ratan tata के जीवन के एक चौंकाने वाले किस्से के बारे में बताते हैं। ratan tata ने आईबीएम से नौकरी के मौके को खारिज कर दिया था। इसके बजाय वो टाटा स्टील के शॉप फ्लोर पर अपने फैमिली बिजनेस में शामिल हो गए थे। आपको ये ratan tata से जुड़ी जानकारी कैसी लगी अपनी राय में कमेंट करके जरूर बताएं और देखते रहें HCN news. धन्यवाद।